आज हम लोग आपके लिए लेके आए हैं एक ऐसी कंपनी जो कि बिलोंग करती है टेक्सटाइल इंडस्ट्री से और उसका नाम है Ambika Cotton Mills लिमिटेड। ये कंपनी बेस्ड आउट है कोयम्बटूर में, साउदर्न इंडिया में, और साथ ही साथ ये इंगेज्ड है आपके manufacturing of premium quality of compact and elitist cotton yarn. Cotton yarn that means जो सूती धागे होते हैं हम लोग उसको कहते हैं, जो कि यूज़ किए जाते हैं आपके होजरी एंड वीविंग में, और साथ ही साथ यूज़ किए जाते हैं आपके प्रीमियम क्वालिटी के शर्ट बनाने में। ये कंपनी एक एज ए एस्टैब्लिश्ड प्लेयर है आपके international and domestic yarn yarn market में, जहां से इनके 60% जो रेवेन्यूज़ हैं वो एक्सपोर्ट के थ्रू आते हैं। वैसे तो कंपनी एस्टैब्लिश हुई थी 1988 में और इनके पास चार मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स हैं जो कि सिचुएटेड है आपके दिंदीगुल और तमिलनाडु में, और जहां से इनके जो कैपेसिटी है वो है आपके one lakh eight thousand two hundred and eighty eight. अगर हम लोग इसकी बात करें तो ये आपके आप कह सकते हैं कि एक काफ़ी नंबर वन रहे हैं शर्टिंग सेगमेंट्स में, जहाँ पे इनके जो आप कह सकते हैं जो क्लाइंट्स हैं वो ऑलमोस्ट टॉप क्वालिटी के शर्ट मैन्युफैक्चरर कंपनीज हैं अराउंड द वर्ल्ड. और साथ ही साथ ये एक आप कह सकते हैं कि जितने इनके जो क्लाइंट्स रहे हैं वो वेल रेपुटेटेड मैन्युफैक्चरर रहे हैं जो कि मैन्युफैक्चर करते हैं आपके shirt and knitwear products both in the domestic and international market. Around इनके 45% of their products are exported directly to Taiwan, Hong Kong, Turkey, China, Korea, Singapore, Israel and Egypt. तो आप देख सकते हैं इतने सारे कंट्रीज़ में इनके प्रोडक्ट्स एक्सपोर्ट किए जाते हैं डायरेक्टली, एंड कुछ इनके जो मर्चेंट एक्सपोर्टर हैं उनके थ्रू भी किए जाते हैं कुछ कंट्रीज़ में, जो कि निकल के आते हैं पेरू, इटली और जर्मनी, और बाकी और कुछ कम और अदर जो कंट्रीज़ हैं उनमें। नेक्स्ट यहाँ पे बात करें अगर एनालिस्ट की क्या राय है तो 80% एनालिस्ट आपको बाइंग की रेटिंग दे रहे हैं और कुछ जो बचे हुए एनालिस्ट हैं वो आपको सेल की रेटिंग दे रहे हैं। बट आपको क्या करना है वो आपको खुद देखना है। तो बने रहिए वीडियो में आखिरी तक, क्योंकि काफ़ी कुछ अभी भी डिस्कस करने को बाकी है। इन केस आपको वीडियो आखिरी में अच्छा लगता है प्लीज़ इसको लाइक एंड शेयर ज़रूर करें अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ। साथ ही साथ अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। बढ़ते हैं वीडियो में आगे की तरफ। इसके अगर रिटर्न्स की बात करें, रिटर्न्स आपके काफ़ी बेहतरीन रहे हैं इस एक साल में। दो साल और तीन साल में भी हमें रिटर्न्स जो हैं वो अच्छे देखने को मिले हैं। इस एक साल में 215, टू इयर्स में 148% एंड थ्री इयर्स में आपके 94% के रिटर्न्स रहे हैं। अब यहाँ पे अगर देखें इसके क्वार्टरली रिजल्ट्स तो इस क्वार्टर कंपनी ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है, चाहे वो सेल्स हो, ऑपरेटिंग प्रॉफिट हो या फिर नेट प्रॉफिट हो। आप देख सकते हैं आपको यहाँ पे जो सितंबर 21 के नंबर्स आप देखेंगे सेल्स के तो वो आपको काफ़ी अच्छे बढ़ते हुए दिखे हैं पिछले क्वार्टर के मुकाबले भी और पिछले जो बाकी क्वार्टर्स थे उसके मुकाबले भी। ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें, ये आपको हर क्वार्टर वाइज बढ़ता हुआ दिखा है, 37 करोड़, then 48 crore, then 56 crore और इस बार 68 करोड़। तो इस बार काफ़ी अच्छा जंप भी नज़र आ रहा है। नेट प्रॉफिट की बात करें, नेट प्रॉफिट में भी आपको 10 करोड़ के आसपास का जंप इस क्वार्टर नज़र आया है।
ईयरली रिजल्ट्स की बात करें, ईयरली रिजल्ट्स में पिछले साल के मुकाबले कंपनी ने अच्छा परफॉर्म किया है, बट अगर हम लोग 2019 से कंपेयर करें तो भी हमें यहाँ पे जो चीज़ें हैं या फिर जो नंबर्स हैं वो आपको कम देखने को मिल रहे हैं सेल्स के। ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट में आपको जो नंबर्स रहे हैं वो आपके सारे जितने भी ईयर्स हैं उनमें आपको काफ़ी बेहतरीन इस बार नज़र आ रहे हैं। 126 करोड़ के आसपास इस साल इनके ऑपरेटिंग प्रॉफिट निकल के आ रहे हैं। नेट प्रॉफिट की बात करें, नेट प्रॉफिट भी आपको बाकी सालों से यहाँ पे अच्छे देखने को मिलेंगे। तो कंपनी वैसे तो क्वार्टरली वाइज हो या फिर ईयरली वाइज हो काफ़ी अच्छा परफॉर्म करके दिखाई है। नेक्स्ट यहाँ पे इनके अगर हम लोग sales growth, sales and profit growth percentage की बात करें, सेल्स ग्रोथ परसेंटेज आपको यहाँ पे वीक नज़र आएंगे पिछले पाँच और तीन साल के मुकाबले, बट वहीं प्रॉफिट ग्रोथ के ऊपर आप अगर नज़र डालते हैं तो एक काफ़ी अच्छा खासा आपको यहाँ पे जंप देखने को मिल रहा है, जहाँ ये थ्री इयर्स में फोर परसेंट हुआ करते थे या फाइव इयर्स में नाइन परसेंट, बट इस एक साल में आपके थर्टी परसेंट के आसपास हो चुके हैं। अब अगर, अगर हम बात करें R O E and R O C E के ऊपर, तो यहाँ पे हमें जो क्राइटेरिया होते हैं उनसे मैच तो नहीं कर रहे हैं। फिफ्टीन टू ट्वेंटी परसेंट हम लोग अच्छा मानते हैं, तो आपको यहाँ आर ओ सी ई तो फिर भी ठीक ठाक से नज़र आ रहे हैं, मतलब अच्छा नज़र आ रहे हैं, बट जो आर ओ ई है वो आपको यहाँ पे ठीक ठाक से ही नज़र आ रहे हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं जो पिछले पाँच साल या तीन साल के मुकाबले थोड़ा आपको यहाँ पे आप अगर इसमें देखेंगे जो आर ओ सी ई है उनमें आपको वीकनेस देखने को मिल रहा है और आर ओ ई में पिछले तीन साल के मुकाबले एक परसेंट आपको यहाँ पे बढ़ोतरी देखने को मिली है। अब वही बात करें, वैसे तो company zero zero debt to equity ratio है इनका और ये डेट, डेट फ्री कंपनी में से एक कंपनी ये भी है। वहीं अगर इनके पास जो कैश अवेलेबल है वो आप देख सकते हैं टू पॉइंट वन एट करोड़ के आसपास का कैश अवेलेबल है। वहीं अगर बात करें इनके शेयर होल्डिंग पैटर्न्स के ऊपर तो आप देख सकते हैं जो इनके जो नंबर्स रहे हैं वो आपके कंसिस्टेंसी के साथ बढ़, एक आपको कंसिस्टेंसी के साथ प्रमोटर्स के पास देखने को मिले हैं ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट के आसपास। उसके बाद जो होल्डिंग्स हैं वो आपको पब्लिक के पास देखने को मिलेंगे। भले ही इस क्वार्टर आपको जो नंबर्स हैं वो थोड़े से कम होते हुए दिखे हैं और ये नंबर्स आपको बढ़ते हुए दिख रहे हैं एफ I eyes के पास। अब उसके बाद बात करें प्रमोटर्स के ऊपर जो प्लेजिंग है वो आपको यहाँ ज़ीरो नज़र आ रहा है। That means promoter के ऊपर किसी भी तरह की कोई भी प्लेजिंग नज़र नहीं आ रही है। तो ये एक हमें प्लस पॉइंट और इस कंपनी के साथ नज़र आ रहा है। नेक्स्ट यहाँ पे हम लोग देखते हैं चार्ट के ऊपर। चार्ट के ऊपर आप देख सकते हैं जहाँ ये 829 के प्राइस पे आपको ट्रेड करता हुआ दिख रहा था, उसके बाद ये 400 के प्राइस तक आपको गिरता हुआ दिखा है। विद इन अ कुछ आप कह सकते हैं विद इन अ ईयर और एक साल से पहले ही कंपनी ने काफ़ी अच्छा खासा कवर किया है। और उसके बाद जहां ये 829 के प्राइस पे हुआ करता था वहीं आपको 1200 के प्राइस पे भी जाता हुआ दिखा है। तो आप कह सकते हैं कि काफ़ी तेज़ी से इस शेयर ने काफ़ी जल्दी ही कवर अप कर लिया है जितने भी लॉसेस थे या फिर जितनी भी आप कह सकते हैं कि वीकनेसेस थे उनको सबको कवर करके उसके बाद 1200 एंड then अगर हम लोग बात करें 732 के प्राइस तक भी आया था और उसके बाद अभी अगर हम लोग करंट प्राइस की बात करें 2260 के प्राइस पे आपको ट्रेड करता हुआ नज़र आ रहा है। तो काफ़ी अभी फ़िलहाल अगर हम लोग देखते हैं तो यहाँ से आपको काफ़ी ओवर वैल्यूड ये शेयर नज़र तो आ रहा है, बट अगर आपको इसमें एंट्री करनी है तो थोड़ा सा आपको वेट ज़रूर करना चाहिए अकॉर्डिंग मेरे हिसाब से। अदरवाइज़ आप चाहें तो आप अपने हिसाब से डिसीजंस बना सकते हैं, बट मेरे अकॉर्डिंग अभी आपको थोड़ा सा वेट करना चाहिए बिकॉज़ ये ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं कि ओवर वैल्यूड हो चुका है अपने रेड लाइन, दैट मीन्स जो ट्वेंटी वीक ई एम ए है उससे काफ़ी ऊपर ही आपको नज़र आ रहा है। और साथ ही साथ जो ब्लैक लाइन आपको नज़र आ रहा है जो कि है इनके टेन डे ई एम ए, तो टेन डे ई एम ए के भी टेन वीक ई एम ए, तो उसके ऊपर भी आपको ये ज़्यादा नज़र आ रहा है। अब हम लोग बात कर लेते हैं इसके थोड़े से छोटे टाइम फ्रेम पे जो कि है वन डे। वन डे के भी बेसिस पे आप देखते हैं तो भी यहाँ पे आपको ये ऊपर की तरफ ही या फिर आप कह सकते हैं एक ओवर वैल्यूड ही नज़र आ रहा है। वहीं अगर हम लोग आर एस आई पे भी देखें तो ऑलमोस्ट यहाँ से थोड़ा ये हमें समझ तो आ रहा है कि इसमें थोड़ा प्राइस करेक्शन होना अभी बनता है। तो अगर इसमें प्राइस करेक्शन आपको कहीं ना कहीं दिखे तो आप इसमें आप जो एक्यूमुलेशन आप करना चाह रहे हैं या फिर एंट्री करना चाह रहे हैं तो आपके लिए सबसे बेस्ट जो निकल के आएगा वो आपके टू थाउजेंड एंड, टू थाउजेंड के प्राइस तक आपके निकल के आ सकता है। तो आप चाहें तो वहाँ पे आप एक्यूमुलेशन आप कर सकते हैं। अदरवाइज़ इन केस अगर आपको और नीचे की तरफ मिल जाए तो 1850 का प्राइस जो है वो काफ़ी बेहतरीन होने वाला है। तो ये दो सपोर्ट यहाँ पे निकल के आ रहे हैं। बाकी अब अगर हम लोग बात करें अगर इसमें इसी तरह से रैली बनी रहती है तो आपको आने वाले टाइम में कुछ ही टाइम में इसमें 2400 के आसपास या 2500 तक भी आपको जाता हुआ नज़र आ सकता है। बट उसके बाद भी इसमें प्राइस करेक्शन होगा तो आप चाहें तो वहाँ पे एक्यूमुलेशन कर सकते हैं। अदरवाइज़ अभी थोड़ा सा एक थोड़ा सा यहाँ पे रिस्क तो ज़रूर लग रहा है। बाकी अपने अकॉर्डिंग और जो अगर आपके पास कोई भी फिनेंशियल एडवाइज़र है तो उनसे एक बार कनेक्ट कर ले ताकि आप जो बेहतरीन एक डिसीजंस जो है वो आप अपने लिए बना पाएँ। बाकी हम आपके लिए बैठे हैं ताकि हम आपको हेल्प आउट कर सकें। कोई किसी भी तरह की कोई आपको क्वेरी रहती है वो आप हमसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। बाकी इस वीडियो के बारे में हमने काफ़ी कुछ डिस्कस किया है, सपोर्ट भी डिस्कस किए हैं एंड हमने Levels भी डिस्कस किए हैं, तो उसके बेसिस पे आप जो भी डिसीजंस, डिसीजंस बनाएंगे वो आप बना सकते हैं। चलिए आपसे मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द। तब तक के लिए thank you and take care.